बड़ी खबर जम्मू कश्मीर में आतंक्यों के रिलाफ सेना का सर्च ओप्रेशन लगातार जारी है अकनूर सेक्टर में दो संदिद आतंक्यों को देखने के बाद सेना और जम्मू कश्मीर पुलिस दलाची अभियान चला रही है इसके लिए ड्रोन की मदद ली जा रही है ग्रोन में हाई डेफिनेशन क्यामरे लगे हुए हैं जो कई किलोमीटर दूर तक आतंक्यों की गतिविद्यों की निगरानी कर सकते हैं तो अकनूर सेक्टर में दो संदिद आतंक्यों के छिपे होने की सूचना के बाद इलाके में सर्च अभियान चल रहा है अकनूर कि में सर्च ओप्रेशन को और तेज कर दिया गया है ड्रोन का सहारा भी लिया गया है अकनू और सेक्टर में दो संदिक आतंकियों के दिखने के बाद सेना और जमू किश्मीर कुलिस मिलकर ये तलाशी अभियान चला रहे हैं और इसके लिए ड्रोन की मदद भी ली जा रही ह ड्रोन में हाइड डेफिनेशन कामरे लगे हुए हैं जो कई किलोमीटर दूर तक आतंकियों की गतिविधियों को ट्REAS कर सकते हैं उन पर निग्रानी रख सकते हैं तो सेना का सर्च ओप्रेशन चल रहा है ड्रोन से आतंकियों की तलाश की जा रही है आतंकी गतिविधियो में जिस तरह से घाटी में इजाफा हो रहा है उसको देखते वे सुरक्षा बल पूरी तरह से सतर्ख हैं मुस्तैद हैं और हर प्रयास किया जा रहा है आतंकियों को रोकने का उनकी धर पकड़ करने का जम्मू के एक नूर और कानचक में लगातार दो से लेकर तीन संदीक देखे गए उसके बाद तेजी से जो सर्च ऑपरेशन है वो चलाया जा रहा है पूरे इलाके में और अब भारती सेना और जम्मू कुश्मिल पूलीस पूरी तरह से टेक्नॉलजी की मदद लेकर यहां प पर हैं पूरी तरह से आप देखिए आर्मेडो वेहिकल और आसपास के इलाकों में तलाश करने के लिए बारती सेना और जम्मू कुश्मिल की पूलीस तेजी से टेक्नॉलजी की मदद जो है वो यहां पर ले रही है और कोशिश यही है कि जो संदिक देखे गए हैं उन्हे कोशिश करते हैं तो वो इतना भड़ा गाह हो जो उन्हें सदियों तक याद रहे और पाकिस्तान यहां पर आदंकी भेजने से पहले सो बार सोचे विड़ जनलिश मानी के नहीं साथ अज़त पूराजी मिडिया जमू पुन्छाईवे अखनूर